हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फूड एंड फिटनेस मैं हूँ कीरन आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे चीनी जितनी कम उतनी ही अच्छी के बारे में क्या आप हर चीज में चीनी जादा पसंद करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है इससे पहले इंपोर्टन बात अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो फ्रेंड्स आपको मीठा खाने का जादा शोंक है और आप चाय से लेकर दहीं रायते और सेंडविच टोस्ट में भी च चीनी का इस्तेमाल आपके लिए कई प्रकार से नुकसान दाए हो सकता है नमबर एक मूर्ट स्विंग चीनी का अधिक सेवन करने से मूर्ट स्विंग की समस्या हो सकती है अधिक मीठा खाने वाले अचानक हताशा या अफसात से गिरते देखे गई हैं इसलिए चीनी कम ही अच्छी मानी गई है नमबर दो एकागरता में कमी दोपहर में मिठाई खाने या शरक्रा युक्त भोजन करने के बाद बोड़ी में सुस्ती और नीन सी महसूस होने लगती है और काम में मन नहीं लगता इसलिए चुस्ती फूर्ती बनाए रखने वे अपनी में बैड कोलोस्टोल लेवल बढ़ने का सबब बन सकता है अगर आप कोर्डियो वस्कुलर डिजीज और मुटापे से बचना चाहते हैं तो आपको चीनी का सेवन सो समझ कर ही करना चाहिए नमबर चार इंफ्लेमेशन चीनी के सेवन से बोड़ी में इंफ्लेमेशन बढ़ इसुलिन शर्न होने पर बोड़ी में गुलूकोस का लेबल बढ़ जाता है और फिर जोडों में दर्द भी होने लगता है नमबर पांच दांतों को नुकसान जो बच्चे टोफी बगेरा ज़्यादा खाते हैं उनके दांत नस्ट हो जाते हैं या उनमें कीडे लग जाते ह नमबर छे फैटी लिवर फ्रेक्टोस की पाचन क्रिया बहुत जटिर होती है इससे लिवर में फैट जमा हो जाता है जिने फैटी लिवर की शिकायत हो उन्हें तो चीनी क्या सेवन तुरंत बंद कर देना चाहिए फ्रेंस आज मैंने आपको बताया है चीनी जितनी कम उतन ही अच्छी होती है यह को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यावा दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब क कर लीजिएगा ताकि मेरी और भी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो के बारे में आपको अपडेट मिले इट हेल्दी स्टे फिट लिव हैपिली बबाए